हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का चैप्टर नंबर थर्टी फाइव जिसका नाम है the king of the golden river part two ये हम करने वाले हैं वाले हैं। ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा हिंदी में, ठीक है? लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोज़ मिल जाएँगे, ठीक है? तो देखो बच्चों, इससे पहले मैंने पार्ट वन आपको करा दिया है। अगर आप पार्ट वन नहीं देखे तो देख लो, ओके? इसका लिंक जो है आप जब डिस्क्रिप्शन जो कमेंट सेक्शन में आपको लिंक है उस पर क्लिक करोगे, वहाँ पे पार्ट वन भी आपको मिल जाएगा, ठीक है? चलो स्टार्ट करते हैं। देखो क्या नाम है इसका, the king of the golden river. King मतलब बच्चों राजा, गोल्डन मतलब बच्चों सुनहरा, रिवर मतलब बच्चों नदी, मतलब बच्चों सुनहरे नदी का राजा, ओके? ये देखो पार्ट टू मतलब दूसरा भाग। इसमें देखो क्या है, south west wind was true to his word. South west मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि दक्षिण पश्चिम, मतलब जो दक्षिण और पश्चिम के बीच में रहता है ना, उसको हम साउथ वेस्ट बोलते हैं। विंड मतलब बच्चों हवा, ट्रू मतलब बच्चों आप बोल सकते हो यहाँ पे सही, वर्ड मतलब शब्द। यहाँ पे क्या बोले, जो साउथ वेस्ट विंड है वो अपने शब्दों के लिए एकदम सही था, वो उसने सच बोला था। यहाँ पे आप बोल सकते हो क्या बोला है कि जो साउथ वेस्ट विंड था वो उस, उसने सच बोला था। He did not return to treasure valley after that night. Return मतलब बच्चों आप बोल सकते हो वापस आना। ट्रेजर वैली मतलब बच्चों आप क्या बोल सकते हो, वैली मतलब बच्चों घाटी, ट्रेजर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो खजाना, मतलब खजाने की घाटी। नाइट मतलब बच्चों रात। यहाँ पे क्या बोला है कि वो जो था साउथ वेस्ट विंड, वो उस रात को जो सुनहरी जो खजाने की घाटी थी वहाँ पे वापस नहीं आया था। Neither did any the other wind. Neither मतलब बच्चों ना, अदर मतलब बच्चों दूसरे, विंड मतलब हवा, मतलब बच्चों ना ही कोई दूसरी हवा। So there was no rain. Rain मतलब बच्चों बारिश। तो क्या यहाँ पे बोला कि इसलिए वहाँ पे कोई भी बारिश नहीं हुई थी, बारिश वहाँ पे नहीं हुई थी, क्योंकि बच्चों देखो हवा से ही वहाँ पे बादल आते थे फिर और वहाँ पे बारिश होती थी, लेकिन वहाँ पे कोई भी हवा नहीं चली, इसलिए वहाँ पर बारिश नहीं हुई। Nothing grew in treasure valley any more. Nothing मतलब बच्चों कुछ नहीं, ग्रू मतलब बढ़ना, ट्रेजर मतलब बच्चों खजाना, वैली मतलब घाटी, एनी मोर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि आ, इससे ज़्यादा, ठीक है। क्या बोला यहाँ पे कि अब ये जो ट्रेजर वैली थी, जो खजाने की जो घाटी जिसे बोलते हैं, वहाँ पे अब कुछ भी उगता नहीं था, कोई भी फसल नहीं उगती थी, कुछ भी वहाँ पे नहीं होता था, क्योंकि बारिश वहाँ पे नहीं हो रही थी। The brothers made no more profits. Brothers मतलब बच्चों भाई, मेड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बनाना, प्रॉफिट मतलब बच्चों मुनाफा या तो फायदा आप बोल सकते हो। क्या बोला है, जो ये भाई थे जो ये लोग अब कोई भी मुनाफा नहीं बना पा रहे थे, इनको कोई भी फ़ायदा नहीं हो रहा था। कौन से बच्चों, जो भाई लोग थे, जो लोग बहुत बुरे थे, जो हम पार्ट वन में पढ़े, उन भाइयों की बात हो रही है। The wicked brothers then began to make money by selling gold. Wicked मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बुरे, ब्रदर्स मतलब भाई, बिगेन मतलब बच्चों शुरू, मनी मतलब बच्चों पैसा, सेलिंग मतलब बेचना, गोल्ड मतलब सोना। यहाँ पे क्या बोला है कि जो ये बुरे भाई लोग थे इन्होंने अब सोने को बेचकर पैसा लाना शुरू किया घर में, ठीक है। पैसा कमाना कैसे शुरू किया, सोने को बेचकर, जो उनके घर में सोना था।
They melted in a furnace the gold articles they had. Melted मतलब बच्चों पिघलाना, फर्नेस मतलब बच्चों क्या होता है भट्टी, जो भट्टी में नहीं ईंट ये सब बनती है उसको हम भट्टी बोलते हैं, ठीक है। गोल्ड मतलब सोना, आर्टिकल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जो सोने के सामान रहते हैं वो, ठीक है। यहाँ पे गोल्ड आर्टिकल मतलब सोने के सामान। यहाँ पे क्या बोला है कि जो वो भाई लोग थे, जो भाई थे वो क्या करते थे, जो सोना था इसे भट्टी के अंदर पिघलाते थे। They mixed a lot of copper in it and sold the mix as pure gold. Mix मतलब बच्चों मिलाना, कॉपर मतलब तांबा, सोल्ड मतलब बेचना, प्योर मतलब बच्चों असली, गोल्ड मतलब सोना, प्योर गोल्ड मतलब असली सोना। यहाँ पे क्या बोला है कि वो लोग क्या करते थे, वो भाई लोग उसमें ता, तांबा मिलाते थे, सोने को पिघलाकर उसके अंदर तांबा मिलाते थे और उसे असली सोना प्योर गोल्ड बोलकर बेचते थे। Again they made poor Gluck work in a furnace while they spent the money on themselves. Again मतलब बच्चों वापिस, पुअर मतलब आप बोल, बोल सकते हो बच्चों यहाँ पे बेचारा, ग्लक मतलब क्या है, जो इन लोगों का, इन भाइयों का छोटा भाई था, उसका नाम ग्लक है। देखो ये ती, तीन भाई रहते हैं, दो सबसे बड़े रहते हैं और ग्लक सबसे छोटा रहता है, ठीक है। फर्नेस मतलब बच्चों भट्टी, स्पेंड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो गुजारना, मनी मतलब पैसा, देमसेल्व्स मतलब बच्चों आप बोल सकते हो वो खुद खुद पर, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि इन्होंने क्या किया, वापस ये बेचारे ग्लक को जो इनका सबसे छोटा भाई था उसे भट्टी में काम करवाते थे और जो भी पैसा इनको मिलता था सोने को बेचकर ये अपने ऊपर ही खर्च करते थे, ठीक है, ग्लक से काम करवाते थे। आगे क्या है देखो, soon all the gold in the house was spent. Soon मतलब बच्चों जल्द, गोल्ड मतलब सोना, हाउस मतलब घर, स्पेंट मतलब बच्चों आपको बताऊं गुजारना। क्या बोला है कि जल्द जितना भी सोना घर में था सब बेच दिया गया, सब खत्म हो गया। Only one thing was left, a beautiful golden mug that belonged to Gluck. Only मतलब बच्चों सिर्फ, वन मतलब एक, थिंग मतलब चीज, लेफ्ट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो वो ब-, बचे रहना, अ, या तो, या तो छूटना, ब्यूटीफुल मतलब बच्चों, अ, खूबसूरत सुंदर, गोल्डन मतलब बच्चों सो, अ, सोना, मग मतलब बच्चों आप क्या बोल सकते हो, मग मतलब कटोरा, अ, ग्लक मतलब बच्चों ये जो छोटा भाई है उसका नाम ग्लक है। यहाँ पे क्या बोला है कि सिर्फ एक ही चीज़ घर में बची हुई थी, वो था एक बहुत ही खूबसूरत सुंदर सा छोटा कटोरा जो ग्लक का था। Gluck's uncle had given it to him when he was a baby. यहाँ पे गिवन मतलब बच्चों देना, वेन मतलब बच्चों जब, बेबी मतलब बच्चा। क्या बोला यहाँ पे कि ग्लक को उसके अंकल ने उसे तब दिया था जब वो एक छोटा बच्चा था, तब उसको ये कटोरा, ये जो प्याला था उसे दिया था ग्लक को, जो ये सुनहरा प्याला था। Gluck used to drink both milk and water from it. Drink मतलब बच्चों पीना, बोथ मतलब दोनों, मिल्क मतलब, मतलब बच्चों दूध, वाटर मतलब पानी, फ्रॉम मतलब बच्चों आप बोल सकते हो से, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि ग्लक जो था वो दोनों दूध और पानी दोनों इससे पीता था, जो कटोरा था।
A strange bearded face was delicately carved on the mug. Strange मतलब बच्चों अजीब, बियर्डेड मतलब बच्चों दाढ़ी वाला, फेस मतलब चेहरा, डेलिकेटली मतलब बच्चों नाजुक, कार्व्ड मतलब बच्चों खुद खुदा हुआ, मग मतलब बच्चों प्याला। क्या बोला यहाँ पे कि एक अजीब दाढ़ी वाला चेहरा था जो इस कप के ऊपर, इस मग के ऊपर, इस प्याले के ऊपर गूंदा हुआ था। Gluck was very fond of the mug. Gluck कौन बच्चों, जो छोटा भाई था वो। फॉन्ड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो प्रिय, मग मतलब बच्चों या तो आप बोल सकते हो लगाओ, मग मतलब बच्चों प्याला। क्या बोला है, ग्लक को इस जो प्याला था, ये मग था, इससे बहुत ही ज्यादा लगाव था। He did not want to part with it. Want मतलब बच्चों चाहना, पार्ट मतलब बच्चों अलग होना। यहाँ पे क्या बोला है कि वो जो ग्लक था वो इससे अलग नहीं, इसको अपने से अलग नहीं करना चाहता था ये प्याले को। But his wicked brothers only laughed at him and threw the mug in the furnace. Wicked मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बुरे, ब्रदर्स मतलब भाई, लाफ मतलब बच्चों हंसना, थ्रू मतलब बच्चों फेंकना, मग मतलब बच्चों प्याला, फर्नेस मतलब बच्चों भट्टी। यहाँ पे क्या बोला है, लेकिन जो बट मतलब बच्चों होता है लेकिन, ठीक है, क्या बोला यहाँ पे, लेकिन जो उसके जो ये बुरे भाई थे वो लोग सिर्फ इस पर हंसे और उन्होंने प्याले को उठाकर भट्टी में फेंक दिया जो सो, सोने का प्याला था। They asked Gluck to pour the gold when the mug was melted and went out on some wicked enterprise. Ask मतलब बच्चों आप बोल बोल सकते हो कि पूछना, बोलना, पोर मतलब बच्चों डालना, गोल्ड मतलब बच्चों सोना, मग मतलब बच्चों प्याला, मेल्ट मतलब बच्चों पिघलना, वेंट मतलब बच्चों जाना, सम मतलब कुछ, विकेट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बुरा, एंटरप्राइज मतलब व्यापार। यहाँ पे क्या बोला है कि ये जो आ, उन्होंने और क्या ग्लक को ये बोला कि जब ये पिघल जाएगा तो इस सोने को इस सोने को क्या करना है, इसको निकाल देना है। जब सोना पिघल जाएगा उसको भट्टी से निकाल देना है। और वो लोग ये बोलकर एक व्यापार पर चले गए, एक बुरे व्यापार पर चले गए जहाँ पे वो लोगों को धोखा देते थे, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है यहाँ पे, देखो आगे आपको क्या दिया हुआ है। Sadly Gluck, sadly Gluck sat down to watch over the mug being melted. Sadly मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अफसोस या तो उदास होकर, सेट मतलब बैठना, डाउन मतलब नीचे, वॉच मतलब बच्चों देखना, मग मतलब प्याला, मेल्ट मतलब बच्चों पिघलना। यहाँ पे क्या बोला है कि ग्लक जो था वो बेचारा उदास होकर नीचे बैठकर अपने प्याले को, अपने जो सोना का, सोने का प्याला था उसे पिघलते हुए देख रहा था। But strangely after some time he began to hear a voice singing from the furnace. But मतलब बच्चों लेकिन, स्ट्रेंजली मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अजीब तरीके से, आफ्टर मतलब बच्चों बाद में, टाइम मतलब समय, बिगेन मतलब बच्चों शुरू, हियर मतलब सुनना, वॉइस मतलब आवाज़, सिंगिंग मतलब गाना, फर्नेस मतलब बच्चों फर्नेस मतलब भट्टी, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि लेकिन आ, लेकिन अजीब तरीके से कुछ टाइम बाद ग्लक को एक गाने की आवाज़ आई भट्टी में से। He lifted the lid he lifted the lid of the crucible and what did he see? The face of his old bearded friend on the top of the melted gold. Lift मतलब बच्चों उठाना, लिड मतलब ढक्कन, क्रूसिबल मतलब क्या होता है बच्चों, एक पतीला जिसमें हम आ, कोई जैसे सोना ये सब पिघलाते हो उसको बोलते हैं। व्हाट मतलब बच्चों क्या, फेस मतलब चेहरा, सी मतलब देखना, ओल्ड मतलब बच्चों बूढ़ा, बियर्डेड मतलब बच्चों दाढ़ी वाला, फ्रेंड मतलब बच्चों दोस्त, टॉप मतलब बच्चों ऊपर, मेल्टेड मतलब पिघलना, गोल्ड मतलब बच्चों सोना। क्या यहाँ पे बोला है कि जब उसने जो क्रूसिबल जो बर्तन था जिसमें सोने को पिघला रहे थे उसका ढक्कन जब उठाया तो वो क्या देखता है कि उसका जो तो बूढ़ा जो दाढ़ी वाला दोस्त था उसका चेहरा ऊपर जो प्याला था उस पर छपा हुआ था। कम और वो वही उसकी ही आवाज़ आ रही थी अंदर से, ठीक है। आगे देखते क्या है। Come Gluck my boy said the voice from the crucible. Come मतलब बच्चों आओ, बॉय मतलब लड़का, वॉइस मतलब बच्चों आवाज़, क्रूसिबल मतलब बच्चों बर्तन जिसमें हम सोना ये सब पिघलाते हैं। तो देखो जो आ, जो वो बर्तन जो उसका ग्लक का जो प्याला था उस पर जो फेस बना हुआ था उसने ग्लक से क्या बोला कि ग्लक आओ आ, मेरे बच्चे, ये जो वो उस पर प्याले पे जो चेहरा बना हुआ था उसने इसे ग्लक को बोला pour me out I am too hot. और इसने क्या बोला देखो बच्चों, पोर मतलब बच्चों डालना आप बोल सकते हो, आउट मतलब बाहर, हॉट मतलब गर्म। और इसने क्या बोला कि मुझे बाहर निकालो, मैं बहुत ही ज़्यादा गर्म हूँ। Gluck was too astonished, astonished मतलब बच्चों आप बोल सकते हो आश्चर्यचकित, ठीक है, मतलब कि ग्लक जो था वो बहुत ही ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गया। But he took hold of the crucible and tilted it to pour the gold. Took मतलब बच्चों आप बोल सकते हो लेना, होल्ड मतलब बच्चों पकड़ना, पकड़ के रखना, क्रूसिबल मतलब बच्चों बर्तन जिसमें हम सोना पिघलाते हैं, टिल्टेड मतलब बच्चों टेढ़ा करना, पोर मतलब डालना, गोल्ड मतलब सोना। यहाँ पे क्या बोला, लेकिन जो जो ग्लक था उसने वो जो बर्तन था जिसमें सोने को पिघलाने के लिए रखा गया था उसको पकड़ा और टेढ़ा किया ताकि वो सोने को बाहर निकाल सके। Instead of gold a golden dwarf came out of the pot. Instead मतलब बोल सकते हो कि बच्चों बजाय, गोल्ड मतलब सोना, गोल्डन ड्वार्फ, ड्वार्फ मतलब बच्चों बौना आदमी, ठीक है, गोल्डन ड्वार्फ, गोल्डन मतलब सुनहरा, मतलब सुनहरा बौना आदमी, ठीक है। केम मतलब बच्चों आना, आउट मतलब बाहर, पॉट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि आ, मतलब बच्चों मटका या तो आप बोल सकते हो जिसमें हम सोना पिघलाते हो वो। तो यहाँ पे क्या बोला है कि सोना बाहर आने की बजाय एक छोटा सा बौना सा सुनहरा आदमी उसके बाहर निकला।
He was his was the face carved on Gluck's mug. Face मतलब बच्चों चेहरा, कार्व मतलब बच्चों आपको बताया खुदा हुआ या तो गूंदा हुआ आप बोल सकते हो, मग मतलब प्याला। क्या बोले कि वो जो था, जो बौना सा जो सुनहरा आदमी बूढ़ा सा जो निकला था वो कौन था? वो जो ग्लक के प्याले पे जो दाढ़ी वाले आदमी का चेहरा बना हुआ था वो था जो बाहर निकल कर आया। Pray sir said Gluck rather hesitatingly, were you my mug? Pray मतलब बच्चों आप बोल सकते हो प्रार्थना करना, रेदर मतलब बच्चों बल्कि, हेजिटेटिंगली मतलब बच्चों हिचकिचाकर, मग मतलब प्याला। यहाँ पे देखो वो क्या बोल रहा है, ग्लक उससे पूछ रहा है कि मतलब वो हिचकिचाते हुए उससे पूछा कि, कि क्या आप मेरे प्याले थे जो वो बौना वहाँ से जो बर्तन से बाहर ऐसे उछल कर आया था, उससे ग्लक पूछ रहा है। यहाँ पे देखो बच्चों वो बौने का देखो दिया हुआ है, देखो ऐसा सुनहरे कलर, ऐसे सुनहरे कलर का बौना वहाँ बर्तन से बाहर निकल कर आया दाढ़ी वाला, ठीक है। आगे देखते क्या है, यहाँ पे देखो अभी आपको आगे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको दिया हुआ है I am the king, I I am the king of what you call the golden river. King मतलब बच्चों राजा, व्हाट मतलब बच्चों क्या, कॉल मतलब बच्चों बोलना, गोल्डन मतलब बच्चों सुनहरा, रिवर मतलब नदी। अब देखो वो बौना क्या बोल रहा है कि बच्चों कि मैं जिसको आप सुनहरे नदी बोलते हो उसका मैं राजा हूँ। The golden dwarf told him, golden मतलब बच्चों सुनहरा, ड्वार्फ मतलब बच्चों बौना। ऐसा ये जो जो सुनहरा बौना था जो हम लोगों ने देखा है यहाँ पे, ये जो बौना इंसान है इसने ऐसा ग्लक को बोला कि मैं गोल्डन नदी का राजा हूँ, जो सुनहरी नदी है उसका मैं राजा हूँ। He added that another strong, stronger king had turned him into a mug by magic. Added मतलब बच्चों मिलाना, अनदर मतलब बच्चों दूसरा, स्ट्रॉन्गर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो ताकतवर, किंग मतलब राजा, टर्न मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बदलना, मग मतलब प्याला, मैजिक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जादू। उसने क्या बोल, इसमें ये बोलते हुए उसे ऐड किया, ये मिलाया कि एक बहुत ही ज़्यादा ताकतवर राजा ने मुझे प्याले में बदल दिया था जादू से। Gluck had freed him from that enchantment. Freed मतलब बच्चों आज़ाद करना, इंचेंटमेंट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जादू या तो श्राप, ठीक है। अब उसने ग्लक से बोला कि उसने ग्लक, उसने उस बौने से आदमी को उसने फ्री कर दिया उस श्राप से, आज़ाद कर दिया है। आगे देखो क्या है, the golden dwarf went on to say that he had seen how kind Gluck was and how wicked and cruel his brother were. Golden मतलब बच्चों सुनहरा, ड्वार्फ मतलब बच्चों बौना, वेंट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जाना, से मतलब बच्चों बोलना, सीन मतलब बच्चों देखना, काइंड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अच्छा, वॉज मतलब बच्चों था, विकेट मतलब बुरे, क्रूएल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो इसका मतलब भी होता है बुरा, ब्रदर मतलब भाई। यहाँ पे क्या बोला है कि जो वो बौना था उसने ग्लक से बोला कि उसने देखा है कि ग्लक कितना अच्छा है, उसका दिल कितना अच्छा है, वो कितना नर्म दिल है और उसके भाई कितने बुरे हैं, उसने दोनों देखा है। क्योंकि देखो वो जो उस पर जो बौना बना हुआ था वो तो जो दाढ़ी वाला उसके ग्लक, ग्लक के कप पे वो तो रोज़ ही घर में रहता था, घर में क्या होता था वो देखता था, ठीक है। आगे क्या देखो, then he told Gluck a secret. Told मतलब बच्चों बोलना, सीक्रेट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो राज, मतलब क्या बोला है कि उसने फिर ग्लक को एक राज बताया, राज की बात बताया। क्या था वो देखते हैं। If anyone poured three drops of holy water into the river where it started on the mountain top, the river would turn to gold for that person. Anyone मतलब बच्चों कोई भी, पोर्ड मतलब बच्चों डालना, ड्रॉप मतलब बूंद, होली वाटर मतलब बच्चों आप क्या बोल सकते हो धार्मिक पानी जो रहता है, जैसे आप बोल सकते हो गंगा नदी का पानी, जो हर रिलीजन में अलग अलग जो धार्मिक पानी होता है उसको हम बोलते हैं, ठीक है। रिवर मतलब नदी, स्टार्टेड मतलब बच्चों शुरू होना, माउंटेन मतलब बच्चों पहाड़, टॉप मतलब ऊपर, रिवर मतलब नदी, टर्न मतलब बदलना, गोल्ड मतलब सोना, पर्सन मतलब बच्चों आदमी। यहाँ पे क्या बोला है कि उसने क्या बोला वो बने ने ग्लक से कि अगर कोई भी आ, कोई भी जो धार्मिक पानी होता है उसकी बूंदें नदी में डाल देगा जहाँ से वो पहाड़ से शुरू होती है वहाँ पर, तो वो नदी उस आदमी के लिए एक सोने की नदी बन जाएगी। ओके, आगे देखो क्या है। A person could try this only once. Person मतलब बच्चों आदमी, ट्राई मतलब बच्चों कोशिश करना, वंस मतलब एक बार। क्या बोला है कि एक आदमी इसे एक बार ही ट्राई कर सकता है, एक बार ही कोशिश कर सकता है। And if anyone put unholy water in the river he would be turn into a black stone. Anyone मतलब बच्चों कोई भी, अनहोली मतलब बच्चों जो पानी मतलब धार्मिक पानी जो नहीं हो, वो रिवर मतलब बच्चों नदी, टर्न मतलब बदलना, ब्लैक मतलब बच्चों काला, स्टोन मतलब पत्थर। क्या बोला यहाँ पे कि अगर कोई उसमें जो धार्मिक पानी नहीं है कोई और पानी उसमें डाल देगा नदी में, तो वो है वो जो है वो बदल के काले पत्थर में बदल जाएगा वो आदमी। So saying the dwarf jumped back into the furnace and disappeared. Saying मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बोलना, ड्वार्फ मतलब बौना, जंप मतलब बच्चों कूदना, बैक मतलब बच्चों वापिस, फर्नेस मतलब बच्चों भट्टी, डिसअपियर मतलब बच्चों गायब होना। यहाँ पे क्या बोला है कि ये बोलते हुए जो बौना था वो वापस कूद कर भट्टी में गया और वहां से गायब हो गया वो। आगे देखो आपको क्या है, आगे आपको when Gluck told this to his brothers they did not believe him at first and beat him. When मतलब बच्चों जब, टोल्ड मतलब बच्चों बोलना, ब्रदर मतलब बच्चों भाई, बिलीव मतलब बच्चों विश्वास करना, फर्स्ट मतलब बच्चों पहले, बीट मतलब मारना। यहाँ पे क्या बोला है कि जब ये बात ग्लक ने अपने भाइयों को बताई तो वो लोग उसका यकीन नहीं किया और उसे मारने लगे। But Gluck stuck to his story.
स्टक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बने रहना, ठीक है। स्टोरी मतलब कहानी, बट मतलब लेकिन, यहाँ पे क्या बोला है, लेकिन जो ग्लक था वो अपनी कहानी पर बना रहा, वो अपनी बात पर बना रहा। So at last they believed him and began to fight over who should have the first chance to go to the golden river. At last मतलब बच्चों आखिर में, बिलीव मतलब बच्चों विश्वास करना, बिगेन मतलब बच्चों शुरू करना, फा-, फाइट मतलब बच्चों ल-, ल-, लड़ना, वो मतलब बच्चों कौन, फर्स्ट मतलब पहला, चांस मतलब बच्चों मौका, golden river मतलब बच्चों सुनहरी नदी। यहाँ पे क्या बोला है कि आखिरकार उन्होंने ग्लक का यकीन कर लिया और यकीन करने के बाद अब दोनों जो दोनों भाई थे बड़े, वो दोनों आपस में ये लड़ने लगे कि कौन वो जो सुनहरी नदी है वहाँ पे जाने का पहला मौका किसको मिलेगा। They fought so much that the police came to see what had happened. Fought मतलब बच्चों लड़ाई करना, पुलिस मतलब बच्चों आपको मालूम है, अ, जो पुलिस रहते हैं जो हमारे रक्षा करते हैं वो पुलिस, केम मतलब बच्चों आना, अ, हैपन मतलब बच्चों होना, सी मतलब देखना। यहाँ पे क्या बोला है कि वो लोग आपस में इतना लड़ रहे थे कि वहाँ पे पुलिस आ गई देखने के लिए कि क्या हो रहा है। Hans ran away when the police came but Schwartz was caught and put in prison. हैन मतलब हैंस मतलब बच्चों जो भाई है, जो ग्लक का बड़ा भाई है, उसमें से एक भाई हैंस है। रैन मतलब भागना, अवे मतलब बच्चों दू-, अ, दूर, वेन मतलब बच्चों जब, केम मतलब आना, कॉट मतलब बच्चों पकड़ना, प्रिजन मतलब जेल, पुट मतलब बच्चों डालना। यहाँ पे क्या बोला है कि लेकिन जो हैंस था वो भाग गया जब पुलिस आई, लेकिन जो स्कॉट्स था वो पुलिस के हाथ लग गया और उसको पुलिस ने जेल में डाल दिया। आगे क्या है देखो, आगे देखो क्या है, Hans was happy that Schwartz was in prison. Happy मतलब बच्चों खुश, प्रिजन मतलब जेल। यहाँ पे क्या बोला कि हैंस जो था वो बहुत ही ज्यादा खुश था क्योंकि स्कॉट्स अब जेल में था। इससे देखो स्कॉट्स, अ, हैंस का क्या फायदा होएगा, हम देखते हैं आगे वो किस लिए खुश था। यहाँ पे देखो, the very next morning he went to the church, stole some holy water and set off for the mountain. Next मतलब बच्चों अगला आप बोल सकते हो मॉर्निंग मतलब बच्चों सुबह, वेंट मतलब जाना, चर्च मतलब बच्चों जहाँ पे क्रिश्चियन लोग प्रार्थना करते हैं वो, स्टोल मतलब बच्चों चोरी करना, होली वाटर मतलब बच्चों धार्मिक पानी, माउंटेन मतलब बच्चों पहाड़। यहाँ पे क्या बोला है कि जो हैंस था, जो पुलिस से के यहाँ से भाग, जो पुलिस आई भाग गया था वो वाला भाई क्या किया, वो अगली सुबह वो चर्च में गया और वहाँ से कुछ धार्मिक जो पानी है वो चोरी कर कर म-, पहाड़ के ऊपर जाने के लिए, पहाड़ के ऊपर जाना शुरू किया। कहाँ पर? जहाँ पर वो नदी थी वहाँ पर जाना शुरू किया। आगे देखते क्या है, ये देखो यहाँ पे वो पहाड़ के ऊपर जा रहा है, देखो ये पहाड़ है, ये हैंस जा रहा है। It was not easy, it was not easy to climb the mountain. Easy मतलब बच्चों आसान, क्लाइंब मतलब चढ़ना, माउंटेन मतलब पहाड़। मतलब क्या बोला है कि वो जो पहाड़ है उसे, उस पर चढ़ाई करना इतना आसान नहीं था। He was tired and thirsty.
टायर्ड मतलब बच्चों थका थका हुआ, थर्स्टी मतलब प्यासा। यहाँ पे क्या बोला है कि जो हैंस था वो थक चुका था और बहुत ही ज़्यादा प्यासा था, क्योंकि वो पहाड़ पर चढ़ रहा था, बहुत मुश्किल हो रही थी। Soon Hans thought he would drink some of the holy water himself. Soon मतलब बच्चों जल्द, थॉट मतलब सोचना, ड्रिंक मतलब पीना, सम मतलब बच्चों कुछ, होली वाटर मतलब बच्चों धार्मिक पानी, हिमसेल्फ मतलब बच्चों खुद के लिए। यहाँ यहाँ पे क्या बोला है कि जल्द हैंस ने ये सोचा कि वो थोड़ा सा जो ये पानी लेकर जा रहा है जो चर्च से लिया, ये खुद थोड़ा सा पी लेगा। Just as Hans raised the flask, just as Hans raised the flask of water to his lips, he saw a little puppy on a rock. Raise मतलब बच्चों आप बोल सकते हो ऊपर उठाना, फ्लास्क मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बॉटल जिसमें हम पानी रखते हो वो, वाटर मतलब पानी, लिप्स मतलब बच्चों होठ, सॉ मतलब देखना, लिटिल मतलब छोटा, पपी मतलब बच्चों कुत्ते का बच्चा, ओके। रॉक मतलब बच्चों पत्थर। यहाँ पे क्या बोला है कि जैसे ही हैंस जो था उसने बॉटल उठाया पानी पीने के लिए, अपने होठों तक जैसे लेकर गया, तो उसने देखा एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा एक पत्थर के ऊपर था। It looked as if it was dying of thirst. Look मतलब बच्चों अब दिखना, डाइंग मतलब बच्चों मरना, थर्स्ट मतलब प्यास। यहाँ पे क्या बोला है कि वो जो देखो यहाँ पे ये कुत्ते का बच्चा जो छोटा सा है, ये देखो हैंस को दिखा यहाँ पे पत्थर पे। तो क्या बोला है कि वो जो पप्पी था कुत्ते का बच्चा, वो ऐसा लग रहा था कि वो प्यास से मर रहा है ये, ठीक है। आगे क्या है देखो, Hans only pushed the animal away with his foot, drank some water himself and passed on. Push मतलब बच्चों धक्का देना, एनिमल मतलब जानवर, अवे मतलब दूर, फुट मतलब बच्चों पैर, ड्रैंक मतलब बच्चों पीना, सम मतलब कुछ, वाटर मतलब पानी, हिमसेल्फ मतलब बच्चों खुद, पास मतलब बच्चों गुजरना। अब यहाँ पर क्या बोला कि जो हैंस था उसने क्या किया, ये पपी को अपने पैर से, अपने पैर से धक्का दिया और पानी खुद पीकर वो वहाँ से निकल गया। The the climb now became more difficult. Climb मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जो चढ़ रहा था ऊपर का जो, मतलब बच्चों क्लाइम मतलब चढ़ना, बिकेम मतलब बच्चों होना, डिफिकल्ट मतलब बच्चों मुश्किल। मतलब बच्चों ये जो चढ़ाई थी पहाड़ के ऊपर वो अब और भी ज्यादा मुश्किल हो गई। Hans felt thirsty again. Felt मतलब बच्चों महसूस करना, थर्स्टी मतलब प्यासा, अगेन मतलब वापिस। यहाँ पे क्या बोला कि जो हैंस था ये इसको वापिस प्यास लगी। He was going to drink some more of the water when he saw a little child on a rock ahead of him. देखो बच्चों यहाँ पे, यहाँ पे क्या ड्रिंक मतलब बच्चों पीना, सम मतलब बच्चों कुछ, मोर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो ज्यादा, वाटर मतलब पानी, वेन मतलब बच्चों जब, सौ मतलब बच्चों देखना, लिटिल मतलब बच्चों छोटा, चाइल्ड मतलब बच्चों बच्चा, रॉक मतलब पत्थर, अहेड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो आगे, हिम मतलब बच्चों खुद। यहाँ पे क्या बोला है कि जो ये हैंस था वो पानी पीने ही जा रहा था कि उसने पत्थर पर, आगे पत्थर पर एक बच्चे को देखा। The child was lying lifeless, its lips parched and burning. Child मतलब बच्चों क्या होता है, बच्चा। लाइंग मतलब बच्चों वहाँ पे पड़े रहना। लाइफलेस मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि एकदम ऐसा लगता है कि मरी हालत में, मतलब उसकी जान निकल रही हो। लिप्स मतलब बच्चों होठ, पार्च्ड मतलब बच्चों सूखा, बर्निंग मतलब बच्चों जलना। यहाँ पे क्या बोला कि वो जो बच्चा था वो वहाँ पे पड़ा हुआ था, ऐसा लग रहा था कि मरने की हालत में, और उसका जो होठ था वो एकदम सूख गया था और ऐसा लग रहा था कि जला हुआ था। Ignoring the child, Hans drank some more water himself and passed on. Ignoring मतलब बच्चों, मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अनदेखा करना। चाइल्ड मतलब बच्चा, ड्रैंक मतलब पीना, सम मतलब बच्चों कुछ, वाटर मतलब पानी, हिमसेल्फ मतलब बच्चों खुद, पास मतलब गुजरना। यहाँ पे क्या बोला है कि फिर हैंस ने क्या किया, वो जो बच्चा वहाँ पर था उसको अनदेखा करते हुए हैंस ने खुद पानी पी लिया और वहाँ से वो गुजर गया। The climb had now become very very difficult. Climb मतलब बच्चों आप बोल सकते हो चढ़ाव, बिकम मतलब बच्चों होना, वेरी वेरी डिफिकल्ट मतलब बच्चों बहुत ज़्यादा मुश्किल। यहाँ पे क्या बोला कि जो चढ़ाव, ये जो चढ़ाई था ये अब जो पहाड़ पे जो हैंस चढ़ रहा था, जो चढ़ाई थी, अब ये बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गई थी। Somehow Hans reached the top of the mountain from where the golden river sprang. Somehow मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कैसे भी, रीच मतलब पहुंचना, टॉप मतलब बच्चों आप बोल सकते हो एकदम ऊपर चोटी पर, माउंटेन मतलब पहाड़, गोल्डन रिवर मतलब बच्चों सुनहरी नदी, स्प्रैंग मतलब बच्चों उछल कर बाहर आना, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि कैसे भी करके हैंस जो है वो पहाड़ के ऊपर पहुंच गया जहां से गोल्डन रिवर बाहर निकल रही थी। A faint cry fell on his ears. Cry मतलब बच्चों रोना, फेल मत, फेल मतलब बच्चों गिरना, ईयर्स मतलब बच्चों कान, मतलब कि एक रोते हुई आवाज जो हैंस था उसके कान में आई। Then he saw a weak old man stretched on a rock. Water, the man said, water, I am dying. Saw मतलब बच्चों देखना, वीक मतलब कमजोर, ओल्ड मैन मतलब बच्चों बूढ़ा आदमी, ओल्ड मतलब बूढ़ा, मैन मतलब आदमी। स्ट्रेच मतलब बच्चों आप बोल सकते हो ऐसे पड़े रहना, ठीक है। रॉक मतलब पत्थर, वाटर मतलब बच्चों पानी, मैन मतलब आदमी, वाटर मतलब पानी, डाइंग मतलब मरना।
मतलब बच्चों कि फिर जब ए, उसने आवाज़ सुनी तो उसके बाद हैंस ने ये देखा कि एक बूढ़ा आदमी पत्थर पर पड़ा हुआ है और वो बोल रहा है पानी पानी मैं मर रहा हूँ। ऐसे वो पानी ये बोलकर हैंस से मांगने लगा। I have no water for you replied Hans. Water मतलब बच्चों पानी, यू मतलब बच्चों आप बोल सकते हो तुम, या रिप्लाई मतलब जो जवाब देना। तो हैंस ने क्या जवाब दिया कि मेरे पास तुम्हारे लिए पानी नहीं है। He jumped over the old man's body and ran to the river. यहाँ पे देखो बच्चों, वो ये बूढ़ा आदमी है, ठीक है। देखो यहाँ पे ये बूढ़ा आदमी यहाँ पे देखो पड़ा हुआ है, इस आदमी की बात कर रहे हैं, ओके। यहाँ पे देखो क्या बोला है, जंप मतलब बच्चों छलांग मारना, ओल्ड मतलब बच्चों बूढ़ा, मैन मतलब आदमी, बॉडी मतलब शरीर, रैन मतलब बच्चों भागना, रिवर मतलब नदी। यहाँ पे क्या बोला है कि जो हैंस था वो इस बूढ़े आदमी, ये जो बूढ़ा आदमी है इसके शरीर के ऊपर से छलांग मारते हुए नदी की तरफ भागते हुए गया। The sun was about to set. Sun मतलब बच्चों सूरज, सेट मतलब बच्चों डूबना। क्या बोला कि सूरज डूबने ही वाला था। The river shone golden in the light of the setting sun. River मतलब बच्चों नदी, शोन मतलब बच्चों बोल, बोल सकते हो चमकना, गोल्डन मतलब सुनहरी, लाइट मतलब रोशनी, सेटिंग सन मतलब बच्चों डूबता हुआ सूरज। यहाँ पे क्या बोला है कि जो ये नदी थी वो जो डूबते हुए सूरज की रोशनी में एकदम सुनहरी लग रही थी। Hans threw the flask of holy water into the river. Threw मतलब बच्चों फेंकना, फ्लास्क मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बॉटल जिसमें पानी था, होली वाटर मतलब बच्चों धार्मिक पानी, रिवर मतलब नदी। यहाँ पे क्या बोला है कि फिर हैंस ने क्या किया, उसने वो पानी जो था, जो बॉटल था, उसको नदी के अंदर फेंक दिया। But alas the river did not turn to gold. But मतलब बच्चों लेकिन, एलास मतलब क्या होता है बच्चों आखिरकार, रिवर मतलब बच्चों नदी, नॉट मतलब नहीं, टर्न मतलब बदलना, गोल्ड मतलब बच्चों सोना। क्या बोला है कि लेकिन आखिरकार जो नदी थी वो सोने में नहीं बदली। Instead there was only a black stone where Hans stood. Instead मतलब बच्चों आप बोल सकते हो उसके बजाय, ओनली मतलब सिर्फ, ब्लैक स्टोन मतलब बच्चों काला पत्थर, स्टूड मतलब बच्चों खड़े रहना। यहाँ पे क्या बोला है कि उसके बजाय क्या हुआ, जहाँ पे हैंस खड़ा था वहां पर सिर्फ एक काला पत्थर था। When Schwartz return from prison he took some of Gluck's money and bought some holy water from the bad priest and set out for the golden river. When मतलब बच्चों जब, स्क्वाड्स मतलब कौन है बच्चों, जो ग्लक का बड़ा भाई है, एक हैंस है एक स्क्वाड्स है, ये दूसरा वाला भाई स्क्वाड्स है। रिटर्न मतलब बच्चों वापिस आना, प्रिजन मतलब जेल, टुक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो लेना, मनी मतलब पैसा, बॉट मतलब लाना, होली वाटर मतलब बच्चों धार्मिक पानी, बैड प्रीस्ट मतलब बच्चों, प्रीस्ट मतलब बच्चों होता है साधु, मतलब जिसे क्रिश्चियन में रहते हैं उनको हम प्रीस्ट बोलते हैं। बैड मतलब बच्चों बुरा, सेट आउट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि निकलना, golden river मतलब सुनहरी नदी। यहाँ पे क्या बोला है कि जब स्कॉट्स जो था वो जब जेल से वापस आया तो उसने जो ग्लक था उसके पैसे लिए थोड़े और वो एक बहुत ही बुरे प्रीस्ट से होली वाटर मतलब धार्मिक पानी लेकर आया और वो golden रिवर जो पहाड़ पे थी उसके लिए रवाना हो गया। ठीक है, आगे देखो क्या है। While climbing the mountain, Scots too saw the fair child dying of thirst and passed on without giving him water. While मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि जब, क्लाइंबिंग मतलब जो चढ़, चढ़ाई, माउंटेन मतलब पहाड़, सॉ मतलब देखना, चाइल्ड मतलब बच्चों क्या है बच्चा, डाइंग मतलब बच्चों मरना, थर्स्ट मतलब प्यास, पास मतलब बच्चों गुजरना, विथआउट मतलब बच्चों बिना, गिविंग मतलब देना, वाटर मतलब पानी। यहाँ पे क्या बोला है कि पहाड़ी पर चढ़ाई करते समय स्क्वाट्स ने भी उस बच्चे को देखा, वो प्यास से मर रहा है, लेकिन वो बिना उसे पानी दिए हुए वो पहाड़ पर चढ़ाई अपनी कंटिन्यू रखा, अपनी पढ़ाई चढ़ाई करता रहा। ओके, आगे देखो क्या है। As he had climbed a little higher, he saw his own brother Hans stretched on a rock asking for water. Climb मतलब बच्चों चढ़ना, लिटिल मतलब बच्चों थोड़ा, हायर मतलब ऊंचा, सो मतलब देखना, ओन मतलब बच्चों खुद का, ब्रदर मतलब भाई, स्ट्रेच मतलब बच्चों आप बोल सकते हो ऐसे चौड़ा होकर पड़े रहना, रॉक मतलब पत्थर, आस्किंग मतलब बच्चों पूछना, वाटर मतलब पानी। मतलब बच्चों कि जैसे ही जो ये स्क्वाट्स था वो थोड़ी सी चढ़ाई किया पहाड़ पर, तो उसने अपने भाई को ही देखा कि वो पत्थर पर पड़ा हुआ है और वो पानी मांग रहा है। But the wicked Scots only laughed aloud and went on without giving him any water. Wicked मतलब बच्चों बुरा, ओनली मतलब बच्चों सिर्फ, लाफ मतलब हंसना, अलाउड मतलब बच्चों जोर से, वेंट मतलब जाना, विथआउट मतलब बिना, गिविंग मतलब बच्चों देना, वाटर मतलब पानी। मतलब क्या बोला है कि लेकिन जो स्क्वाट्स था वो सिर्फ अपने भाई पर हंसा और उसे बिना पानी दिए वो आगे बढ़ गया। Alas, when he cast the flask into the stream, he too was turned to stone. Alas मतलब बच्चों आप बोल सकते हो आखिरकार, व्हेन मतलब जब, कास्ट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो, कास्ट द फ्लास्क मतलब बच्चों फ्लास्क मतलब बॉटल, कास्ट मतलब बच्चों डालना आप बोल सकते हो, स्ट्रीम मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जो पानी है जो वहाँ पे वो जो नदी थी, टर्न मतलब बदलना, स्टोन मतलब पत्थर। यहाँ पे क्या बोला है बच्चों कि जब आखिर में जब स्क्वाट्स ने भी नदी में जब बॉटल फेंकी तब क्या हुआ, वो, वो जो नदी थी वो तो सोने में नहीं बदली, लेकिन जो स्क्वाट्स था वो पत्थर में बदल गया। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या है। यहाँ पे देखो क्या है। Gluck waited and waited for his brothers but they did not return. Wait, waited मतलब बच्चों इंतजार करना, ब्रदर मतलब भाई, रिटर्न मतलब वापस आना। यहाँ पे क्या बोला है कि जो ग्लक था सबसे छोटा भाई, उसने अपने भाइयों का बहुत समय तक इंतजार किया लेकिन वो वापस नहीं आए। At last he decided to visit the golden river himself. At last मतलब बच्चों आखिर में, डिसाइडेड मतलब बच्चों निश्चय करना, विजिट मतलब जाना, golden रिवर मतलब बच्चों सुनहरी नदी, हिमसेल्फ मतलब खुद से।
यहाँ पे क्या बोला है कि आखिरकार जो ग्लक था उसने ये निश्चय किया कि वो golden river खुद जाएगा। He went to a good priest who willingly gave him some holy water. Went मतलब बच्चों जाना, गुड प्रीस्ट मतलब बच्चों अच्छा जो साधु, जैसे क्रिश्चियन लोग में प्रीस्ट को हिंदी में हम साधु बोलते हैं, वैसे क्रिश्चियन में हम प्रीस्ट बोलते हैं, ठीक है। विलिंगली मतलब बच्चों चाहना, गिव मतलब देना, होली वाटर मतलब बच्चों धार्मिक पानी। यहाँ पे क्या बोला कि ग्लक जो था वो एक अच्छे से प्रीस्ट के पास गया और उसने अपनी मर्जी से उसको धार्मिक पानी दिया ग्लक को। Gluck was young and small and he too found the climb very difficult. Young मतलब बच्चों आप बोल सकते हो छोटा, कम उम्र, स्मॉल मतलब बच्चों छोटा, फाउंड मतलब बच्चों ढूंढना, क्लाइंब मतलब बच्चों चढ़ाई, डिफिकल्ट मतलब मुश्किल। यहाँ पे क्या बोला है कि ग्लक उम्र में छोटा था और हाइट में भी छोटा था, इसलिए उसे भी जो चढ़ाई थी बहुत मुश्किल लग रही थी। After he had climbed for an hour और so he became very thirsty. After मतलब बच्चों बाद में, क्लाइंब मतलब बच्चों चढ़ाई करना, आवर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो घंटा, बिकेम मतलब बच्चों होना, थर्स्टी मतलब प्यासा। क्या बोला है कि आ, कुछ घंटों तक चढ़ाई करने के बाद जो ग्लक था वो भी बहुत ही ज़्यादा प्यासा हो गया था। He was about to drink some water when like his brothers he saw an old man. Drink मतलब बच्चों पीना, सम मतलब बच्चों कुछ, वाटर मतलब पानी, व्हेन मतलब जब, ब्रदर्स मतलब भाई, सो मतलब देखना, ओल्ड मैन मतलब बूढ़ा आदमी, ओल्ड मतलब बूढ़ा, मैन मतलब आदमी। यहाँ पे क्या बोला है कि जैसे ही ग्लक पानी पीने ही वाला था, वैसे उसने अपने भाइयों की तरह एक बूढ़े आदमी को देखा, जैसे उसके दोनों भाइयों को दिखे थे, वो बूढ़ा आदमी जो दिखा था वैसे ही ग्लक को भी दिखा। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है। The old man walked towards Gluck leaning on a staff and asked for some water. Old man मतलब बच्चों बूढ़ा आदमी, वॉक मतलब चलना, टुवर्ड्स मतलब बच्चों और, लीनिंग मतलब बच्चों झुकना, स्टाफ मतलब बच्चों छड़ी, आस्क मतलब पूछना, सम मतलब बच्चों कुछ, वाटर मतलब पानी। यहाँ पे क्या बोला है कि जो बूढ़ा आदमी था वो चलते हुए ग्लक की तरफ गया और एक छड़ी के सहारे वो झुका हुआ था और ग्लक से वो पानी मांग रहा था। Gluck saw that the old man was pale, tired and thirsty. Saw मतलब बच्चों देखना, ओल्ड मैन मतलब बूढ़ा आदमी, पेल मतलब बच्चों कमजोर, टायर्ड मतलब बच्चों थका हुआ, थर्स्टी मतलब प्यासा। और ग्लक ने देखा कि जो बूढ़ा आदमी बेचारा था वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर था, बहुत थका हुआ और प्यासा था। So so he gave him the bottle of water. Gave मतलब बच्चों देना, बॉटल वाटर मतलब बच्चों पानी। क्या बोला है कि इसलिए ग्लक ने उसको जो बॉटल में पानी था वो उस बूढ़े आदमी को दिया। The old man drank up nearly two third of the water.
ओल्ड मैन मतलब बच्चों बूढ़ा आदमी, ड्रैंक मतलब बच्चों पीना, नियरली मतलब बच्चों आप बोल सकते हो करीब करीब, टू थर्ड मतलब बच्चों क्या होता है, टू थर्ड मतलब बच्चों आधे से ज़्यादा, ठीक है। वाटर मतलब पानी। यहाँ पे क्या बोला है कि जो वो बूढ़ा आदमी था उसने आधे से ज़्यादा वो बॉटल का पानी पी गया। Then he return the bottle and wished Gluck well. Return मतलब बच्चों वापस करना, विश मतलब बच्चों आप बोल सकते हो मतलब बच्चों शुभकामनाएँ, वेल मतलब बच्चों अच्छे। यहाँ पे क्या बोला है कि उसने क्या किया फिर ग्लक को बॉटल वापस दिया और उसको आ, उसको शुभकामनाएँ दी ग्लक को, ठीक है। आगे देखो क्या है, Gluck did not have any water himself. Water मतलब बच्चों पानी, हिमसेल्फ मतलब खुद के लिए, ठीक है, खुद। नॉट uh, मतलब बच्चों नहीं। क्या बोला यहाँ पे कि ग्लक के पास अब खुद के लिए पानी नहीं बचा था, but as he went on his path became easier. Went मतलब बच्चों जाना, बट मतलब लेकिन, पाथ मतलब रास्ता, ईजियर मतलब बच्चों आसान। क्या बोला यहाँ पे, लेकिन जैसे ग्लक वहाँ से आगे निकला, ग्लक के लिए रास्ता आसान बन गया था। After climbing for a long time when he became thirsty he saw the small child. Climbing मतलब बच्चों चढ़ाई करना, आफ्टर मतलब बाद में, लॉन्ग टाइम मतलब बच्चों लंबे समय, बिकेम मतलब बच्चों आप बोल सकते हो होना, थर्स्टी मतलब प्यासा, सो मतलब देखना, स्मॉल चाइल्ड मतलब छोटा बच्चा। मतलब क्या बोला है कि कुछ समय तक चढ़ाई करने मतलब चढ़ाई करने के बहुत समय बाद उसने उस प्या, प्यासे छोटे बच्चे को देखा। Gluck was very sorry for him and gave him some water. Sorry मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अफसोस, यहाँ पे सॉरी का मतलब होगा अफसोस। गेव मतलब देना, सम मतलब बच्चों कुछ, वाटर मतलब पानी। यहाँ पे क्या बोला कि ग्लक जो था वो बच्चे के लिए बहुत अफसोस कर रहा था, इसलिए उसने उसको, उस बच्चे को थोड़ा सा पानी दिया। The child began to smile, got up and ran down the hill. Began मतलब बच्चों शुरू, चाइल्ड मतलब बच्चा, स्माइल मतलब बच्चों हंसना, गॉट अप मतलब उठना, रैन मतलब दौड़ना, डाउन मतलब नीचे, हिल मतलब पहाड़ी। यहाँ पे क्या बोला है कि जो बच्चा था वो हँसते हुए उठा और पहाड़ दौड़ते हुए पहाड़ी के नीचे चला गया। Now only a few drops of water were left in the bottle. Now मतलब बच्चों अभी, ओनली मतलब सिर्फ, फ्यू मतलब बच्चों कुछ, ड्रॉप मतलब बूंदे, वाटर मतलब पानी, लेफ्ट मतलब बची हुई। क्या बोला यहाँ पे कि अब जो बॉटल थी उसमें कुछ ही पानी की बूंदें बची हुई थी। When Gluck came close to the mountain top he was very thirsty himself. Came मतलब बच्चों आना, क्लोज मतलब पास में, माउंटेन मतलब बच्चों पहाड़, टॉप मतलब ऊपर, थर्स्टी मतलब बच्चों प्यासा, हिमसेल्फ मतलब खुद। यहाँ पे क्या बोला है कि व्हेन मतलब बच्चों जब, क्या बोला यहाँ पे कि जब ग्लक पहाड़ के एकदम ऊपर आ गया तब वो खुद बहुत ही ज़्यादा प्यासा था। Just then he saw the poor little pup that was dying of thirst.
सौ मतलब बच्चों देखना, पुअर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बेचारा, लिटिल मतलब छोटा, पप मतलब बच्चों कुत्ते का बच्चा, ठीक है, डाइंग मतलब मरना, थर्स्ट मतलब प्यास। यहाँ पे क्या बोला कि तभी ग्लक ने देखा कि वो छोटे से कुत्ते का बच्चा जो पपी था वो जो प्यास से मरा ही जा रहा था। I must help it now thought Gluck. Help मतलब बच्चों मदद करना, नाउ मतलब बच्चों अभी, थॉट मतलब सोचना। तभी देखो यहाँ पे क्या बोला है, ग्लक ने ये सोचा कि मुझे इसकी मदद करनी चाहिए, otherwise it may be too late. Otherwise मतलब बच्चों आप बोल सकते हो नहीं तो, लेट मतलब बच्चों देर। क्या बोला है कि ग्लक ने क्या सोचा कि मैं इसकी अभी मदद करता हूँ नहीं तो बहुत ही ज़्यादा देर हो जाएगी, क्योंकि वो प्यास से मरे जा रहा था। So he poured the remaining drops into the little dog's mouth. Pour मतलब बच्चों आप बोल सकते हो डालना, रिमेनिंग मतलब बच्चों बचा हुआ, ड्रॉप मतलब बूंद, लिटिल मतलब छोटा, डॉग मतलब कुत्ता, कुत, माउथ मतलब बच्चों मुंह। यहाँ पे क्या बोला है कि तब ग्लक ने क्या किया कि जो भी बचा हुआ पा, बची हुई पानी की बूंदें थी उसने उस कुत्ते के जो बच्चा था, कुत्ते का बच्चा और पपी था, उसके मुंह में डाल दी। ओके, आगे देखते क्या है। The dog sprang up and in his place stood the king of the golden river. Dog मतलब बच्चों कुत्ता, स्प्रेंग मतलब बच्चों अब तो उछलना, प्लेस मतलब बच्चों जगह, स्टूड मतलब बच्चों खड़े होना, किंग मतलब राजा, गोल्डन मतलब बच्चों सुनहरा, रिवर मतलब नदी। मतलब बच्चों क्या बोला यहाँ पे, जो वो जो डॉगी, जो कुत्ते का बच्चा था, जो पपी था, वो अपनी जगह पर कूदा और उसकी जगह पर एक जो राजा था, जो golden river का राजा था, जो सुनहरी नदी का राजा था, वो वहां पर आकर खड़ा हो गया। देखो इस तरीके से यहाँ पे देखो बच्चों, ये गोल, जो golden river का राजा है ये आकर खड़ा हो गया। आगे देखो क्या है, He was very pleased with Gluck. Pleased मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बहुत ही ज्यादा खुश होना। यहाँ पे क्या बोला कि वो जो golden river का, जो सुनहरी नदी का राजा था, वो ग्लक से बहुत ही ज्यादा खुश था। The king put in Gluck's bottle some dew drops from the petals of a lily. King मतलब बच्चों राजा, राजा, पुट मतलब बच्चों डालना, ड्यू ड्रॉप्स मतलब बच्चों ओस की बूंदे, जो सुबह सुबह ओस की बूंद रहती है उसको हम बोलते हैं, ठीक है। पेटल मतलब बच्चों पंखुड़ी, लिली मतलब एक फूल है बच्चों, ये देखो यहाँ पे सफेद फूल रहते हैं, ये देखो इसको हम लिली बोलते हैं। मतलब यहाँ पे क्या बोला है कि जो ये जो राजा था सुनहरी नदी का, इसने क्या किया, जो लिली जो फूल है इसके पेटल्स पे, जो पंखुड़ी पे जो पानी की बूंदें थी उसको ग्लक की बोतल में डाल दिया। आगे देखते क्या हुआ। Then he told Gluck to cast it into the leaping river. Told मतलब बच्चों बोलना, कास्ट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो डालना, लीपिंग रिवर मतलब बच्चों जो झुकी, जो पहाड़ से निकली हुई नदी थी। तो यहाँ पे क्या बोला है बच्चों कि फिर उसने जो सुनहरी नदी का जो राजा था उसने क्या बोला ग्लक से कि इसको अब तुम ये नदी में डाल दो। Gluck did so but the river did not turn to gold.
Did मतलब बच्चों आप बोल सकते हो करना, बट मतलब लेकिन, रिवर मतलब नदी, टर्न मतलब बदलना, गोल्ड मतलब सोना। यहाँ पे क्या बोला है कि ग्लक ने वैसा ही किया, उसने बॉटल नदी में डाल दिया, लेकिन जो नदी थी वो सोने में नहीं बदली। However, it changed its course and began to flow through the treasure valley, making it rich and fertile once again. However मतलब बच्चों कैसे भी, चेंज मतलब बच्चों बदलना, कोर्स मतलब बच्चों आप बोल सकते हो यहाँ पे रास्ता, बिगेन मतलब बच्चों शुरू, फ्लो मतलब बहना, ट्रेजर वैली मतलब बच्चों जो खजाने की जो घाटी जिसको बोलते हैं, मेकिंग मतलब बच्चों बनाना, रिच मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अमीर, फर्टाइल मतलब बच्चों उपजाऊ, वंस अगेन मतलब बच्चों वापिस, एक बार वापिस। यहाँ पे क्या बोला है कि कैसे भी जो जो नदी थी वो तो सोने में नहीं बदली, लेकिन उसने जो अपना बहाव था वो बदलकर अब जो सोने, जो सुनहरी जिसे हम खजाने की घाटी बोलते हैं, वहाँ से अब बहने लगी और उस घाटी को उसने उपजाऊ वापस बना दिया। अब वापस वहाँ पे फसल ये सब उगने लगी थी। Okay, Gluck lived in the valley helping the poor and needy. Live मतलब जो रहना, वैली मतलब घाटी, हेल्पिंग मतलब मदद करना, पुअर मतलब गरीब, नीडी मतलब ज़रूरतमंद। यहाँ पे क्या बोला है कि ग्लक अब वो घाटी में रहने लगा था और वो गरीब लोगों की और ज़रूरतमंद लोगों की मदद करता था वहाँ पे रहते हुए। His barns were always full of corn and he never lacked for money. बान मतलब बच्चों क्या होता है, जहाँ पे हम अनाज रखते हैं, अनाज को जहाँ पे जमा करके रखते हैं। ऑलवेज मतलब बच्चों हमेशा, फुल मतलब भरा हुआ, कॉर्न मतलब बच्चों आप बोल सकते हो मकई, अनाज ये सब, नेवर मतलब बच्चों कभी नहीं, लैक मतलब कमी, मनी मतलब पैसा। यहाँ पे क्या बोला है कि जो जो ग्लक था उसके जो जहाँ पे वो अनाज जमा करके रखता था वहाँ हमेशा अनाज भरा हुआ रहता था और उसे पैसे की कमी कभी नहीं हुई। ठीक है बच्चों, तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। ओके, आप इसे अच्छे से पढ़ लो और रिवाइज कर लो और इसके क्वेश्चन आंसर्स अपलोड हो मैं कर दूंगा, आप उसे देख लेना और लर्न कर लेना, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स है। अभी हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.